दोस्तों, जब भी आप YouTube पर लाइव या फिर कम्युनिटी पोस्ट करने के लिए YouTube application को ओपन करते हैं और यहाँ पे प्लस वाले आइकन पर क्लिक करके यहाँ पे अगर आप कंटिन्यू आप पोस्ट पर क्लिक करते हैं या फिर लाइव पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आप लोग ना ही अपने चैनल पर लाइव आ पाते हैं और ना ही आप लोग अपने चैनल पर कोई कम्युनिटी पोस्ट कर पाते हैं। और दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है ये आपके साथ इसीलिए आ रही है क्योंकि आपके चैनल से जो एडवांस फीचर का ऑप्शन इनेबल था वो अब डिसेबल कर दिया गया है, इसीलिए दोस्तों आपके साथ ये प्रॉब्लम आ रही है। इसीलिए आप लोग अपने चैनल पर ना ही लाइव आ पा रहे हैं और ना ही आप अपने चैनल पर कोई भी कम्युनिटी पोस्ट कर पा रहे हैं। अगर दोस्तों आपके चैनल पर भी एडवांस फीचर का जो ऑप्शन इनेबल था अगर वो एक बार डिसेबल कर दिया गया है तो आप लोगों को भी ये प्रॉब्लम का सामना करना पड़ेगा। तो, तो प्लीज़ दोस्तों आप लोग इस वीडियो को एक बार जरूर ध्यान से देखना। अगर आपके साथ ये प्रॉब्लम आ रही है तो इस वीडियो को एंड तक देखना। इस वीडियो में आपको इसका पूरा सोल्यूशन बताऊंगा और आपको मैं सारा कुछ लाइव दिखाऊंगा कि ये प्रॉब्लम आ कहाँ से रही है और इसको सॉल्व कैसे करना है। क्योंकि दोस्तों आपको यूट्यूब पर बहुत सारी ऐसी वीडियो मिल जाएंगी जिसमें आपको बताया जाएगा, लेकिन उसमें आपको पूरा प्रॉपर नहीं बताया जाता है कि इस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करना है और ये प्रॉब्लम आती कहाँ से है। लेकिन मैं आपको इस वीडियो में सारा कुछ लाइव दिखाऊंगा और इसका सॉल्यूशन भी बताऊंगा इसको सॉल्व कैसे करना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको तो सारा कुछ पता चल गया है कि ये प्रॉब्लम आती क्यों है। तो इस प्रॉब्लम को देखने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने ऑलरेडी ओपन करके रखा, तो यहाँ से मैं ओपन कर लेता हूँ। तो मेरे पास ये रहा, तो मैं इस पर क्लिक करके इसको ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर दोस्तों आप जब क्रोम ब्राउज़र पर आएंगे तो आपको अपने चैनल को लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जो नीचे साइड में सेटिंग का ऑप्शन मिलता है आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर क्लिक करने के बाद इसको यहाँ से ओपन करना है। अब दोस्तों यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपको जाना है यहाँ पर चैनल वाले ऑप्शन पर। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर चैनल पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपको फीचर एलिजिबिलिटी का ऑप्शन मिलता है, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर अभी आप सारा कुछ देख पा रहे होंगे। मैं आपको थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूँ और इसको मैं जूम आउट कर लेता हूँ ताकि आपको सारा कुछ प्रॉपर दिख पाए। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं पहला ऑप्शन है स्टैंडर्ड फीचर का, जो कि मेरे चैनल पर ऑलरेडी इनेबल है। एंड जो हमारा सेकंड है इंटरमीडिएट फीचर, इस ये भी यहाँ से इनेबल है। एंड जो हमारा थर्ड है वो है एडवांस फीचर और ये भी यहाँ से इनेबल है। लेकिन दोस्तों आपके यूट्यूब में ये जो लास्ट वाला ऑप्शन दिख रहा है एडवांस फीचर का, यही ऑप्शन दोस्तों आपके चैनल से डिसेबल कर दिया गया है। इसीलिए दोस्तों आपको ये सब प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा है। अब दोस्तों इसको क्या करना होगा, आपको फिर से करना होगा इनेबल। जब तक दोस्तों आप इसको अपने चैनल पर इनेबल नहीं करेंगे तब तक दोस्तों आपको इस प्रॉब्लम का सामना करना पड़ेगा। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको कुछ चीज़ें पहले समझा देता हूँ, उसके बाद मैं आपको इसका सोल्यूशन बताता हूँ। अगर दोस्तों आप लोगों ने, मान लीजिए दोस्तों इसमें से बहुत से लोग ऐसे होंगे जिनको इसके बारे में मालूम भी होगा, वो लोग क्या करते हैं कि यहाँ पर आते हैं और इनेबल पर क्लिक करने के लिए यहाँ पर अप्लाई करते हैं। जब दोस्तों आप लोग एक बार अगर इसको यहाँ पे अप्लाई कर दिया है और वहाँ पर आपको अनसक्सेसफुल दिखा दिया है और दोबारा भी आपने वहाँ पर रीअप्लाई किया है लेकिन दोबारा भी आपको वहाँ पर अनसक्सेसफुल दिखा दिया है, तो आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। क्योंकि दोस्तों इसमें बहुत से बंदे होते हैं जो घबरा जाते हैं कि भाई मैंने दो बार तो इसको अप्लाई कर दिया लेकिन मेरा जो है यहाँ से रिजेक्ट हो जा रहा है, अनसक्सेसफुल दिखा दे रहा है। तो आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है, क्योंकि दोस्तों यूट्यूब की पॉलिसी में ऐसा कहीं भी नहीं लिखा है कि यहाँ पर अगर आपका एडवांस फीचर एक बार डिसेबल कर दिया जाता है और वहाँ पर अगर आप दो बार अप्लाई कर देते हैं, अगर वहाँ पर आपको अनसक्सेसफुल दिखाता है तो आप उसके बाद अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ऐसा कहीं भी नहीं लिखा है। आप उसको जितनी बार चाहें उतनी बार अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन वहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ता है। वहाँ पर यूट्यूब आपको टाइमिंग देता है अट्ठाईस दिन का, अट्ठाईस दिनों तक आपको वेट करना होता है, उसके बाद ही आप दोबारा से अप्लाई कर सकते हैं। तो ये चीज़ें दोस्तों आपको पहले समझना पड़ेगा। तो I hope कि आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी। तो यहाँ पर दोस्तों मान लीजिए आपने अपने चैनल पर एक बार अप्लाई कर दिया है, लेकिन वहाँ पर अनसक्सेसफुल आ गया, दोबारा भी अप्लाई किया, दोबारा भी अनसक्सेसफुल आ गया, तो आपको क्या करना है, दोबारा में आपको गलती नहीं करना है, नहीं तो आपको फिर से वेट करना पड़ेगा। क्योंकि दोस्तों मेरे वीडियो पर एक भाई ने कमेंट किया था कि भाई मेरे चैनल पर लाइव स्ट्रीमिंग नहीं हो पा रही, तो भाई को मैंने कमेंट करके बताया था कि आप मुझे क्या करिए, स्क्रीनशॉट भेज दीजिए इंस्टाग्राम पर और वहाँ पर आप मुझे डीएम करके बता देना। तो भाई ने मुझे डीएम किया था, वहाँ पर मैंने उनके प्रॉब्लम को देखा और भाई ने मेरे को स्क्रीनशॉट भी भेजा था, तो वहाँ पर मैं जो है सारा कुछ देखा। मैं आपको यहाँ पर स्क्रीनशॉट लगा दूंगा, आप लोग देख सकते हैं। दोस्तों यही प्रॉब्लम जो है भाई के चैनल पर आ रही थी। तो अब मैं बात करता हूँ इसके सोल्यूशन की, तो इसको सॉल्व कैसे करना है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा सा नीचे जाना, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है, अपने चैनल को वेरीफाई करवाने के लिए, इसको इनेबल करने के लिए क्या करना होगा, आपको यहाँ से वेरीफाई करवाना है। तो वेरीफाई करवाने के लिए यहाँ पर आपको दो तीन ऑप्शन मिल जाते हैं। तो यहाँ पर आपको जो पहला ऑप्शन मिलता है वो मिलता है वीडियो वेरिफिकेशन, मतलब कि आप जो है एक ऐसे वीडियो को रिकॉर्ड करके उससे उसके द्वारा जो है आप वेरिफिकेशन करवा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आता है वैलिड आईडी, मतलब कि आप यहाँ से पैन कार्ड या फिर ड्राइविंग लाइसेंस उसका यूज करके भी यहाँ पर आप इसको करके यहाँ पर इसको वेरिफिकेशन करवा सकते हैं। एंड जो हमारा आता है चैनल हिस्ट्री, इसके सहायता से भी आप इसको वेरिफिकेशन करवा सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको यहाँ पे सजेस्ट करूँगा वीडियो के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर आपको वीडियो द्वारा वेरिफिकेशन करवाना है। तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, जब यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाए रीअप्लाई का तो उस पर क्लिक करना है और वहाँ पर जब आपको फेस स्कैन करने के लिए आता है तो आपको ऐसे वीडियो को सारा कुछ रिकॉर्ड कर लेना है और उसको सबमिट कर देना है। जब वहाँ पर सबमिट कर देंगे तो थोड़ा सा वेट करना है, चौबीस से अड़तालीस घंटे बाद आपका ये जो प्रॉब्लम है वो आसानी से सॉल्व हो जाएगा। अगर दोस्तों मान लीजिए ये प्रॉब्लम तब भी सॉल्व नहीं होता है तो वहाँ पर आपको एक जो है मैसेज आएगा कि आपका जो प्रॉब्लम है वो किस वजह से रिजेक्ट किया गया है। तो आपको क्या करना है, उसका स्क्रीनशॉट लेना है और आपको मेरे इंस्टाग्राम पर डीएम कर देना है और वहाँ पर मुझे सारा कुछ बता देना है और स्क्रीनशॉट भी भेज देना ताकि मुझे वहाँ से सारा कुछ आसानी से पता चल जाए कि आपके कि आपके साथ क्या प्रॉब्लम आ रही है। दोस्तों आपको मेरे इंस्टाग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहां पर जाना और वहां से जो है क्लिक करके आप मुझे डीएम कर देना। बाकी दोस्तों मैंने आपको जो कुछ भी बताया है, अगर आप इसका यूज करते हैं तो ये प्रॉब्लम 110% सॉल्व हो जाती है। बाकी आज की इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। I hope कि आपको ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि दोस्तों आपको इस चैनल पर ऐसी जेन्युइन कंटेंट देखने को मिलते रहते हैं।